हेलो एवरीवन, आज की इस वीडियो में जो Cake शेयर कर रही हूँ वो एक टॉल Cake है और ये काफ़ी ज़्यादा टॉल Cake था। इतना ज़्यादा टॉल Cake मैंने पहली बार बनाया था। तो पिक्चर के अकॉर्डिंग मैं ये Cake बना रही थी। जो क्लाइंट थे उन्होंने मुझे पिक्चर भेजी हुई थी और इस Cake का वेट टू के था। तो मैंने सिक्स इंच Cake मोल्ड में इसके तीन स्पॉन्ज बेक किए हैं। लगभग four fifty gram four fifty gram batter मैंने दो स्पॉन्ज में बेक किया है। और उसके बाद 300 ग्राम बैटर डालकर एक अलग स्पॉन्ज बेक किया था क्योंकि 300 ग्राम वाला मेरे पास पहले से अवेलेबल था और दो स्पॉन्ज और मुझे चाहिए थी वेट के अकॉर्डिंग तो मैंने 450 ग्राम 450 ग्राम के दो स्पॉन्ज और बेक कर लिए। उसके बाद जो मैंने स्पॉन्ज थे मेरे पास तीन, तीनों को टू टू लेयर्स में डिवाइड किया था। टोटल इस Cake की लेयरिंग के लिए मैंने छः लेयरिंग छः लेयर्स का यूज़ किया है। और जब मैं लेयरिंग कर रही थी तो उस टाइम पर कैसे भी वीडियो ऑफ हो गया, तो जब मैंने चेक किया तो वीडियो बिल्कुल भी सूट नहीं हुआ था, तो लास्ट में इतना ही वीडियो बचा था, तो मैं आपको करके दिखा रही हूँ। बट जब भी आप लोग टॉल Cake बनाओ, लेयरिंग बहुत अच्छे से करनी है आप लोग को, साथ साथ Cake को बिल्कुल बाहर से सिक्योर करते जाना है, अदरवाइज बहुत ज़्यादा टॉल Cake आप लोग हैंडल नहीं कर पाओगे। तो टॉल Cake हैंडल करने का तरीका यही होता है, जब आप लोग लेयरिंग करो तो साथ साथ बाहर से अच्छी से फिनिश करते जाओ, बिल्कुल भी गैप्स नहीं रहनी चाहिए और अच्छे से क्रीम फिल करते जाओ साइड से भी, जिससे कि Cake आपका एकदम स्टेबल रहे। और लास्ट में आपको जब भी आप लोग टॉल Cake बनाओ तो उसमें स्ट्रॉ इंसर्ट करो या फिर आप उसमें टॉवल्स ऐड करो। तो लास्ट में मैंने इस Cake में दो प्लास्टिक के जो स्ट्रॉ होते हैं हैवी वाले, वो मैंने एंड में डाल दिए थे, जिससे कि Cake को अच्छे से सपोर्ट मिले और Cake हमारा स्टेबल रहे। जब भी टॉल Cake बनाओ सोकिंग भी बहुत ज़्यादा नहीं करनी है, एकदम मीडियम सोकिंग करो जितनी की Cake को रिक्वायर्ड है। बहुत ज़्यादा सोकिंग करोगे तो Cake आपका स्टेबल नहीं रहेगा। जब भी टॉल Cake बनाओ तो जो क्रीम है वो परफेक्टली व्हिप होनी चाहिए, मतलब टाइट होनी चाहिए, तभी आप लोग उसकी लेयरिंग करो। अगर आप लोग लूज क्रीम से उसकी लेयरिंग करोगे तो Cake आपका स्टेबल नहीं रहेगा, लेयर्स जो है फिसलेंगी और Cake आपका ख़राब हो सकता है। तो यहाँ पर मैं इसको चॉकलेट फ्लेवर में बना रही थी और ये चॉकलेट क्रीम थी जो कि मैंने वनीला क्रीम में गनाश ऐड करके चॉकलेट क्रीम बनाई है। तो चॉकलेट क्रीम थोड़ी सी वैसे भी टाइट हो जाती है गनाश ऐड करने के बाद, तो काफ़ी ईजी हो गया था इसे बनाने के बाद। तो आप लोग देख सकते हो अभी Cake की जो लेयर्स है लगाने के बाद Cake एकदम सीधा है, क्योंकि मैंने साथ साथ इसको अच्छे से क्रम कोट किया है और बाद में मैंने इसे फ्रिज में रख दिया था। उसके बाद इसकी आइसिंग के लिए मैंने, मुझे टू कलर्स चाहिए थे तो मैंने दो कलर बनाए हैं। पहला मैंने जो बनाया है पर्पल को मिक्स करके बनाया, पर्पल और पिंक को मिक्स करके, और दूसरा पिंक और येलो को मिक्स करके बनाया है। तो इस तरीके से एक पीच का शेड बनाया, एक पर्पल का शेड बनाया है और दोनों शेड्स को मैंने इस तरीके से अप्लाई कर दिया है। पिक्चर के अकॉर्डिंग यही दोनों शेड्स जो है Cake में ऐड किए गए थे। तो ये काफ़ी ज़्यादा टॉल Cake था। अभी आप लोगों को लग रहा होगा ये Cake टू के जी में नहीं है, पर देखने में ये अभी वीडियो में काफ़ी मुझे छोटा लग रहा है, बट इन एक्चुअली ये Cake काफ़ी बड़ा था और ये Cake बाद में ओवरवेट भी था, क्योंकि इस पर काफ़ी सारे बाद में चॉकलेट्स और थोड़ा बहुत फॉन्डेंट भी यूज़ हुआ था। बट जो उन्होंने पिक्चर भेजी थी तो उनके अकॉर्डिंग वो चाहते थे कि मैं कोई भी फॉन्डेंट इसमें ऐड ना करूँ, सिर्फ चॉकलेट वगैरह से ही ये केक डेकोरेट कर दूँ। तो मैंने उन्हें बोला था कि मैक्रून मेरे पास नहीं है और बना भी नहीं सकती मैं और अवेलेबल भी नहीं है, यहाँ पर नहीं मिलते हैं, तो मैक्रून बनाने के लिए मुझे इसमें फॉन्डेंट तो ऐड करना ही होगा। तो थोड़ा बहुत मैंने फॉन्डेंट यूज़ किया था और उसके बाद में इस केक का final weight two K Gs two fifty gram था। टू फिफ्टी ग्राम ये केक जो है वो ओवर वेट था, क्योंकि चॉकलेट केक था। चॉकलेट केक वैसे भी थोड़ा हैवी हो जाता है, अगर आप लोग एकदम परफेक्ट मेजरमेंट के साथ चलते हो तो ये चॉकलेट केक हमेशा ओवर वेट होता है चॉकलेट क्रीम केक, क्योंकि इसमें गनाश ऐड किया था, गनाश हैवी होता है। बाद में लास्ट में इस केक पर मैंने ड्रिप्स वगैरह बनाए थे वाइट चॉकलेट गनाश से, तो उसकी वजह से ये केक और भी ज़्यादा ओवर वेट हो गया था। तो केक की अच्छे से मैंने फाइनलाइजिंग कर दिया है। फाइनलाइजिंग करने के बाद मैंने इसे आधे घंटे के लिए फ्रिज में चिल किया था, जिससे कि मैं जो ड्रिप्स बनाऊँ वो अच्छे से सेट हो जाए। उसके बाद मैंने वाइट चॉकलेट कंपाउंड से इसकी ड्रिप्स बनाई है। वाइट चॉकलेट कंपाउंड से मैंने क्रीम मिक्स करके उसमें गनाश बनाया है। और गनाश बनाने के बाद मैंने इसके ड्रिप्स बनाए हैं। ड्रिप्स बनाने के बाद मैंने इसे फ्रिज में रख दिया था, जिससे कि ड्रिप्स अच्छे से सेट हो जाए और वो एकदम नीचे तक ना जाए। तो ड्रिप्स को सेट करने के लिए हमेशा अपने केक को चिल कर लो, उसके बाद आप लोग ड्रिप्स बनाओ। ड्रिप्स बनाने के बाद केक को फ्रिज में रख दो, जिससे कि ड्रिप्स अच्छे से सेट हो जाए। उसके बाद ही आप इस पर फाइनल डेकोरेशन करो। तो इस पर ड्रिप्स बनाने के बाद मैंने इसे फ्रिज में रख दिया था और उसके बाद थोड़ी देर बाद मैंने इस पर फाइनल डेकोरेशन की थी। तो अभी जो पिक्चर के अकॉर्डिंग थी वही डेकोरेशन मैं कर रही हूँ। तो इस, इसकी डेकोरेशन कुछ आइसक्रीम कोन्स, कुछ आर्टिफिशियल जो छोटी वाली चॉकलेट्स होती है उनसे, कुछ कैंडीज से और कुछ मैक्रून से हो रखी थी, तो उसी के अकॉर्डिंग मैं इसकी डेकोरेशन कर रही थी। तो पर्पल वाला जो शेड बचा था उसे यूज़ करके मैंने जो डिज़ाइन बने हुए थे पिक्चर में उन्होंने जो भेजे थे उसी के अकॉर्डिंग बना दिए। दो मैक्रून बनाए थे मैंने, उसके बाद दो कैंडी बनाई थी, उन्हें मैंने टॉप पर लगा दिया है। और उसके बाद कुछ छोटे साइज़ के जो चॉकलेट मोल्ड से हम चॉकलेट क्रिएट करते हैं, वो मैंने कलरफुल चॉकलेट क्रिएट किए थे, वो मैंने इस पर लगा दिए थे। कुछ हार्ट शेप की चॉकलेट्स बनाए थे, वो भी मैंने इस पर लगा दिए थे। उसके बाद कुछ बटरफ्लाई के साथ मैंने इस केक का फाइनल डेकोरेशन कर दिया था। तो बहुत प्यारा लग रहा था, काफ़ी टॉल केक था और मुझे बहुत अच्छा लगा ये केक बनाने में, बहुत मज़ा आया। बट ये केक इतना टॉल था कि बाद में बॉक्स में पैक भी नहीं हो रहा था, तो बॉक्स में से मैंने कोन निकाल दिया था, ये कोन हटा दिया था, और जिससे ये कोन भी ख़राब नहीं हुआ था क्रीम की वजह से। और एट द एंड जब डिलीवरी का टाइम आया तब मैंने इस कोन को ऐड कर दिया था और काफ़ी मुश्किल से मैंने इस केक को पैक किया था, क्योंकि ये केक जो है काफ़ी टॉल था कोन वगैरह सारी चीज़ें लगाने के बाद। तो लास्ट में मैंने कुछ इस पर आर्टिफिशियल बटरफ्लाई ऐड की। सारी चीज़ें इसमें एडेबल है, केवल बटरफ्लाई को छोड़कर। बटरफ्लाई भी मैं फॉन्डेंट से बना सकती थी, बट उन्होंने फॉन्डेंट बहुत कम यूज़ करने के लिए बोला था, तो मैंने बटरफ्लाई जो मेरे पास पेपर बटरफ्लाई थी वो मैंने ऐड कर दिए थे। लास्ट में कुछ शुगर स्प्रिंकल्स के साथ मैंने केक को डेकोरेट कर दिया था और काफ़ी प्यारा ये केक लग रहा था। तो आप सबको ये केक कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, फॉलो एंड सब्सक्राइब जरूर करिएगा। नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।